प्रीवियस ईयर के अगर हम क्वेश्चन देखें AIAPGET में तो कई बार जो है Tumor Marker या जो है किस टाइप का कैंसर है, किस टाइप का मेलानोमा है, सार्कोमा है, तो वहाँ से क्वेश्चन बने हैं। ये क्वेश्चन आपको 2018 का विजिबल होगा कि क्रुकनबर्ग ट्यूमर कहाँ के ट्यूमर को कहा जाता है, तो ये ओवरी के ट्यूमर को कहा जाता है। देन 2019 में क्वेश्चन बना था कि ओवेरियन कैंसर का Tumor Marker क्या है, तो Tumor Marker पे बहुत बार क्वेश्चन बने हैं, तो ये आपको पता होना चाहिए। ओवेरियन कैंसर के लिए होता है C A one twenty five, C A one twenty five most common question है, इंपॉर्टेंट है। देन एक और क्वेश्चन बना था कि in relation to breast lump triple assessment include all the following except. तो उसमें Tumor Marker नहीं देखते, क्लिनिकल असेसमेंट करते हैं, रेडियोलॉजिकल इमेजिंग के लिए बोलते हैं, या एफ एन ए सी हिस्टोपैथोलॉजी का एग्जामिनेशन कराते हैं, ठीक है, उसमें Tumor Marker के असेसमेंट नहीं करते। देन मैलिग्नेंट कंडीशन इनमें से कौन सी है, तो इसमें अलग-अलग ऑप्शन थे। एडिनोमा, एडिनोमा भी बिनाइन होता है, आप जानते हो। स्क्वेमस सेल पैपिलोमा, ये भी बिनाइन होता है। एपिथेलियल सेल्स का जब वो होता है बिनाइन ट्यूमर बनता है तो उसे पैपिलोमा, स्क्वेमस सेल पैपिलोमा कहा जाएगा। Then lipoma, lipoma fatty deposition के लिए कहा गया है, है ना। और अगर सार्कोमा और कार्सिनोमा में क्या डिफरेंस होता है, तो जो एपिथेलियल सेल का ओरिजिन होता है उसे कार्सिनोमा कहा जाएगा, एपिथेलियल सेल से। तो जितना भी आपके ऑर्गन्स हो गए हैं, स्टमक है, इंटेस्टाइन है, तो वहाँ सब क्या कहा जाता है, कार्सिनोमा। लेकिन जो मेसेनकाइमल टिश्यू होते हैं या फिर अगर कहा जाएगा कनेक्टिव टिश्यू होते हैं, जैसे कि बोन है, ब्लड है, तो ये सब क्या कहा जाएगा उसे, sarcoma. Carcinoma more occur in old age, जबकि सार्कोमा यंग एज में मिल सकता है, ठीक है। तो इसका बेसिक आपको पता होना चाहिए किसे सार्कोमा कहा जाएगा। Sarcoma is related to connective tissue, जबकि बोन है, जबकि carcinoma is related to epithelial tissue. एक और ये क्वेश्चन बना था कि, अ, कार्टिलेजियस मेटाप्लेसिया, इसको लिस्ट को मैच करना था, और उशियस मेटाप्लेसिया या स्क्वेमस मेटाप्लेसिया या कॉलमनर मेटाप्लेसिया किस किस कंडीशन में मिलता है, तो इसमें मल्टीपल कंडीशन कही है, तो वो किस किस कंडीशन में कौन कौन से टाइप का मेटाप्लेसिया मिल सकता है वो सभी हम देखेंगे। देन ये स्टेटमेंट बनी थी, तो सर्जरी से क्वेश्चन है कि हिस्टोपैथोलॉजिकल अगर रोडेंट अल्सर देखते हैं तो वो किसे कहा जाता है, it is is it is a squamous cell carcinoma. Then जो रोडेंट अल्सर होता है उसमें जो रीजनल लिम्फ नोड होती है वो एनलार्ज नहीं होती, तो मतलब क्या नो मेटास्टेसिस है। तो रोडेंट अल्सर से भी रिलेटेड हम देखेंगे कि उसमें किस टाइप की सिचुएशन आपको मिलती है, हिस्टोपैथोलॉजिकल क्या वहाँ पे आपको मिलता है। NEXT, यहां से हम कवर करेंगे जो Tumor Marker बताए गए हैं और किस टाइप के ट्यूमर में जो है वो रेज्ड मिलेंगे। तो एक Tumor Marker, Tumor Marker कई टाइप के हो सकते हैं। हो सकता है वो कोई प्रोटीन हो, हो सकता है वो कोई एंजाइम के थ्रू हम एनालाइज कर रहे हो, it can be a specific protein, it can be a hormone, या ऑन्कोफीटल, जो फीटल के टाइम में जो है कुछ ब्लड में लेवल बढ़ जाता है, फीटल एंटीजन कहा जाएगा उन्हें, तो ऑन्कोफीटल एंटीजन हो सकता है। तो वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के हैं। तो इसमें आप देखते हो एक ही Tumor Marker कई तरह के कैंसर को भी इंडिकेट कर सकता है, ये भी आप याद रखना। अब ग्लाइकोप्रोटीन में देखते हैं तो ओवेरियन 125 एपिथेलियल सेल के जो ओवेरियन कैंसर को इंडिकेट करता है। इसका मैं कोई निमोनिक नहीं बता रही क्योंकि ये आप सबको वैसे ही याद होना चाहिए किसमें कहा जाएगा। तो एपिथेलियल कैंसर के लिए होता है 125, ओवेरियन कैंसर जो होता है उसके लिए है 125, ठीक है, इसे आप याद रखना। NEXT सबको लर्न रहेगा ओवेरियन कैंसर के लिए। Then C A nineteen, C A nineteen nine, तो ये है कॉलोन कैंसर और पैंक्रियाटिक कैंसर। ज्यादातर क्वेश्चन बनेगा पैंक्रियाटिक कैंसर, तो ये आपको 9 दिख रहा है, इसका अपोजिट हो जाएगा P, pancreatic cancer. C A nineteen nine, तो इसमें 9 वर्ड से आपको स्पेसिफिक याद रखना है, तो ये है पैंक्रियाटिक कैंसर के लिए, लेकिन साथ ही में ये कॉलोन कैंसर को भी इंडिकेट करता है। तो यहाँ पे अगर हमने सी लिख के एल लिख के ओन बना दिया तो ये दो ओ से बन गए हमारे, ऐसे भी याद कर सकते हो। जब ये 9 हमारा पी के जैसा दिख रहा है तो ये कोलोन, कोलोन में भी है। इस तरह से हल्का याद रखो, ये पैंक्रियाटिक कैंसर के लिए आपको इजीली याद रहेगा। एन को जब हम रिवर्ट करते हैं तो पी बन जाता है। देन फिफ्टीन थ्री, फिफ्टीन थ्री के लिए याद रखो कि जब आपने ये 3 जो है, 3 के सामने अगर 1 आ गया तो क्या बन जाएगा वो बी। 3 के सामने 1 आ गया तो बी बन जाता है, तो ये ब्रेस्ट कैंसर के लिए है, ठीक है। 15 3 करके याद रखना ये ब्रेस्ट कैंसर के लिए। देन 72 4, ये आपको थोड़ा ध्यान रखना है, ये मैं कुछ बना नहीं पाई, तो आप ये भी याद कर सकते हो कि गैस जो होती है वो 72 रुपीज पर, अ, जो है गैस, अ, उसमें फिल कराते हैं, वो 72 रुपीज, अ, की फिल कराते हैं हम हफ्ते में 4 बार या महीने में 4 बार हम गैस फिल कराते हैं, ऐसे कुछ बना सकते हैं, उसका स्पेसिफिक मुझे नहीं मिला, तो ये 72 से आपको याद रखना है। देन एंजाइम के लिए जो पैप होता है और पीएसए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि मोस्ट कॉमन पेशेंट आते हैं, पीएसए लेवल मार्कर बढ़ा होता है, प्रोस्टेट कैंसर आपको मतलब प्रोस्टेटोमेगाली में भी पीएसए मार्कर बढ़ा होता है बीपीएच के केस में, तो ये आपको रूल आउट करना है। प्रोस्टेटिक एसिड फॉस्फेट पैप, तो पैप किसमें बढ़ता है और पीएसए दोनों प्रोस्टेट स्पेसिफिक एंटीजन, ये इसका लेवल हम कराते हैं, ये प्रोस्टेट कैंसर में इसका लेवल बढ़ता है, तो प्रोस्टेट कैंसर ये आपको प्रोस्टेटिक उससे ही याद रहेगा, पीएसए से भी प्रोस्टेट स्पेसिफिक एंटीजन, कोई निमोनिक बनाने की जरूरत नहीं है। न्यूरॉन स्पेसिफिक जो एनलॉज है, एनोलेस, तो ये स्मॉल कैंसर ऑफ लंग और न्यूरोब्लास्टोमा, तो न्यूरॉन से रिलेटेड कोई भी अगर कैंसर आता है तो उसमें आपको एनएससी याद रखना है, neuron specific enolase. Alkaline phosphate, alkaline phosphate ये कहाँ के ऑस्टियो सार्कोमा में बढ़ता है, ऑस्टियो सार्कोमा में बढ़ेगा, तो ये थोड़ा ध्यान रखना है, एएलपी ऑस्टियो सार्कोमा में। तो ये सार्कोमा की कंडीशन में मिल रहा है, अगर वहाँ पे कनेक्टिव टिश्यू से रिलेटेड है, इन that case आप एएलपी कराते हो, ठीक है। कोई टेंडन है, टेंडन, मसल, बोन, इन सब के लिए हम एएलपी डेवलप कराते हैं कि इनमें कोई डैमेज तो नहीं हुआ। तो वैसे ही अगर ऑस्टियोसार्कोमा बना है तो इन that के हम एएलपी कराते हैं। लैक्टेट डीहाइड्रोजनेज एलडीएच ये भी कराते हैं प्रोस्टेट के कैंसर के लिए, टेस्टिकुलर ट्यूमर के लिए, लिम्फोमा के लिए, इंग सार्कोमा के लिए। तो आपको बेसिक याद रखना है कि प्रोस्टेट कैंसर के लिए तो हमने पैप देखा है, पीएसए देखा है और एलडीएच भी आप कराओगे। तो आपके पास अगर, अ, थोड़ा सा एज्ड मोर देन 45-50 इयर्स के मेल पेशेंट आ रहे हैं, they have, they are having difficulty in micturition और रिटेंशन और हेजिटेंसी इन मिचुरेशन, और या फिर उन्हें पेन विद मिचुरेशन है, तो ए-, या फिर उसमें जो है कंप्लीट इवैक्यूएशन नहीं हो रहा, इस केस में आपको जरूर रूल आउट करना है कि वहाँ पे प्रोस्टेट एनलार्जमेंट तो नहीं है। प्रोस्टेट एनलार्जमेंट भी है, आप ट्रीटमेंट कर रहे हो फिर भी कोई उन्हें रिलीफ नहीं मिल रहा है, तो उस केस में आपको रूल आउट करना है कि वो कोई कैंसर तो नहीं है। तो इस केस में आप क्या क्या कराओगे, पैप करा सकते हो, पीएसए करा सकते हो और वहाँ पे एलडीएच कराओगे, लैक्टेट डिहाइड्रोजिनेज। Then तो it is related with testes also और प्रोस्टेट। एलडीएच में प्रोस्टेट और टेस्टीज दोनों से रिलेटेड है। Then ट्रायोसिनेज कहा गया है मेलानोमा में। तो ट्रायोसिनेज, अ, जो एल्बिनिज्म के पेशेंट होते हैं जिसमें मेलानिन कंटेंट नहीं होता, अगर वहीं का मेलानोमा बन गया है तो उसमें ट्रायोसिनेज हम देखते हैं। तो, अ, मेल से याद रखो, मेलानोमा में एम ए एल ई, इसको हमने बदल दिया तो क्या बन गया मेल, और इसको हमने बदल दिया तो क्या बन गया ट्राई। तो मेल हमेशा ट्राई करते रहते हैं, ठीक है। कुछ किसी भी कोई सक्सेस को अचीव करने के लिए मेल क्या करते हैं, हमेशा ट्राई करते रहते हैं। तो थोड़ा ट्रायोसिनेज से आपको मेलानोमा मेल याद कर सकते हो, ठीक है। ये याद रखना, एल्बिनिज्म में मिलता है जिसमें, अ, मेलानिन कंटेंट, अ, का जो है नहीं बन पाता है मेलानोसाइट से, तो वहाँ पे मेलानोमा। गैस्ट्रिन के लिए आता है पैंक्रियाटिक न्यूरोएंडोक्राइन ट्यूमर। तो पैंक्रियाटिक जो न्यूरोएंडोक्राइन है वो गैस्ट्रिन के थ्रू हम देखते हैं कि गैस्ट्रिन का लेवल तो नहीं बढ़ा हुआ, तो वो तो कहाँ से सिक्रेट, ये हार्मोन सिक्रेट हो रहे हैं उससे आपको आइडिया होगा।
देन स्पेसिफिक प्रोटीन हम देखते हैं इम्यूनोग्लोबिन्स। इम्यूनो इम्यूनोग्लोबिन्स का अगर लेवल बहुत ज्यादा बढ़ा हुआ है, वो कहाँ होते हैं? प्लाज्मा में होते हैं, प्लाज्मा सेल्स हैं। और तो क्या मिलेगा आपको? मल्टीपल माइलोमा मिलेंगे, क्योंकि प्लाज्मा तो ऑल ओवर द बॉडी है, तो वहाँ पे आपको मल्टीपल माइलोमा किस कंडीशन में मिल रहे हैं? जो हम हमारे प्लाज्मा सेल्स में इम्यूनोग्लोबिन्स बढ़े हुए हैं, प्लाज्मा सेल्स में इम्यूनोग्लोबिन्स बढ़े हुए हैं, ठीक है, तो ये याद रखना। देन बीटा टू, ये जो बीटा टू माइक्रोग्लोबू बता रहे हैं, ये भी मल्टीपल माइलोमा में मिलता है। तो इसमें भी क्या है, मल्टीपल माइलोमा में क्या है, दो बार एम आ रहा है, और यहाँ पे भी क्या है, बीटा टू, बीटा टू एम आ रहा है, और यहाँ पे भी टू, दो बार एम आ रहा है। इससे थोड़ा आप ध्यान रख लो। पीएसए मैंने आपको पहले ही बताया, प्रोस्टेट कैंसर के लिए हमने क्या देखा, पैप, एलडीएच, एलडीएच और किसके लिए था, टेस्टिकुलर कैंसर के लिए भी था, है ना। और पीएसए, पैप और एलडीएच तीनों प्रोस्टेट कैंसर के लिए ध्यान रखो। अब इसके बाद हार्मोन देखते हैं, तो एचसीजी का लेवल देखा जाता है, ह्यूमन क्रोनियोनिक गोनाडोट्रोपिन का। तो जर्म सेल का अगर ट्यूमर है या कोरियोकार्सिनोमा है तो उस कंडीशन में भी तो एचसीजी का लेवल देखा जाएगा, कोरियोकार्सिनोमा है या टेस्टिकुलर कार्सिनोमा में भी एचसीजी का लेवल देखा जाता है। इसे सिंसाइटियोट्रोफोब्लास्ट भी कहा जाता है। इस कंडीशन में एचसीजी का लेवल देखा जाएगा जर्म सेल्स के ट्यूमर, क्योंकि उसी से रिलेटेड है। कैल्सिटोनिन कौन रिलीज करती है? थायराइड की पैराफोलिकुलर सेल्स। तो पैराफोलिकुलर सेल्स अगर ज्यादा कैल्सिटोनिन रिलीज कर रही है, हार्मोन में बहुत ज्यादा कैल्सिटोनिन का मार्कर बढ़ा हुआ है, तो वो कहाँ का कार्सिनोमा हो सकता है? मेडुलरी कार्सिनोमा ऑफ थायराइड, मतलब थायराइड का कार्सिनोमा, ये याद रखो। अगर कैल्सिटोनिन का लेवल बहुत बढ़ा हुआ है तो ये थायराइड के कैंसर कार्सिनोमा में मिल सकता है। क्लियर। कैटेकोलामाइन, कैटेकोलामाइंस जो होते हैं हमारे, डोपामिन है जो, ये सब कहाँ से होंगे? ये तो एड्रीनल ग्लैंड से ही होते हैं। और ये बहुत पहले एक बार 2017 या 18 में क्वेश्चन बना था कि एड्रीनल ग्लैंड के ट्यूमर को क्या कहा जाता है? फियोसाइटो, फियोक्रोमोसाइटोमा, फियोक्रोमोसाइटोमा। तो जब कैटाकोलामाइन का लेवल बढ़ा हुआ है, जो खुद एड्रीनल मेडुला सिक्रेट करता है, तो ये फियोक्रोमोसाइटोमा कहा जाएगा। देन ऑन्कोफीकल एंटीजन हम देखते हैं उस लेवल पे, जो फीटल लेवल पे, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल लेवल पे अगर बढ़े हुए होंगे तो उस कंडीशन में आप याद रखोगे। अल्फा फीटोप्रोटीन अगर बढ़ा हुआ है तो ये हिपैटोब्लास्टोमा को इंडिकेट करता है। अगर एएफपी बढ़ा हुआ है ना तो हो सकता है कि हिपैटो कोई ब्लास्टोमा बढ़ा हो, मतलब लीवर कैंसर हो, हिपैटोब्लास्टोमा कहा जाता है। नॉन सेमिनोमेटस जर्म सेल्स का ट्यूमर बना हुआ है, टेस्टीज के जो है non seminomatous germ cells of tumour बना हुआ है, या यॉर्क सैक का ट्यूमर को कहा जाता है non seminomatous germ cell tumour, ठीक है, या टेस्टीज का ट्यूमर है, तो इन सब केस में एएफपी बढ़ा हुआ होता है। क्लियर। एक और है, अगर सीईए कार्सिनो एम्ब्रियोनिक एंटीजन अगर बढ़ा हुआ है तो ये मल्टीपल, क्योंकि कार्सिनोमा है, कार्सिनोमा कहाँ का होगा? एपिथेलियल सेल्स का। एपिथेलियल सेल्स होती है कॉलोन में, पेंक्रियाज में, जितने भी जो ऑर्गन है उनके लिए बेसिक बता दिया, colon, pancreas, lung, stomach, breast, तो इन सब में अगर कार्सिनोमा है इन that case CEA बढ़ा हुआ होगा। ठीक है, एक बीटा एचसीजी भी आपको याद रखना है। बीटा एचसीजी कब कब बढ़ता है, जो हमने ऊपर भी देखा था ना, एचसीजी आपको याद नहीं हुआ होगा, कोई बात नहीं। बीटा से आपको याद रखना, बीटा में क्या है, ये दो बन रहे हैं तो उससे याद रखो दो टेस्टीज है ना, तो टेस्टिकुलर कार्सिनोमा में बढ़ रहा है, टेस्टिकुलर कार्सिनोमा। Then H से आपको याद रखना है हाइडेटिफॉर्म जो मोल होता है, हाइडेटिफॉर्म मोल में भी बीटा एचसीजी का लेवल बढ़ता है। सी से कोरियोनिक कोरियोकार्सिनोमा में भी बीटा एचसीजी का लेवल बढ़ता है। जी से गेस्टेशनल ट्रोफोब्लास्टिक ट्यूमर में भी बीटा एचसीजी का लेवल आपको बढ़ा हुआ मिलेगा। तो these are the tumor marker in a specific और सर्टेन कार्सिनोमा और सार्कोमा। ठीक है, तो ये हमने देखा है। स्टिल अगर इसमें कोई और टफ लगे, नहीं याद हो रहा है तो मुझसे पूछना, कोई और नेमोनिक बनाएंगे, लेकिन कोशिश करो कि आज के लिए आप इतना लर्न कर लो, कल की क्लास।